Hi friends, welcome to my channel Tally online class. आज की वीडियो में हम अपनी सारी जो हम Tally Prime की वीडियोस कर रहे थे, Tally Prime के कंटेंट कर रहे थे, आ, उसको कंटिन्यू करेंगे। तो थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड दे देती हूँ पहले इसका आपको कि हम कौन सी वीडियो आ, को सीक्वेंस वाइज लेकर आएंगे। देखिए, जैसे मैं Tally Prime की स्टार्टिंग से मैंने वीडियोस स्टार्ट की थी। यहाँ पर देखिए मैंने अपने चैनल पे वीडियोस ओपन की हुई हैं। देखिए यहाँ पर जो सीक्वेंस वाइज वीडियो आपको मिली थी वो आपको Tally Prime M I S reports की मिली थी। एम I S reports तक मैंने सारा कुछ सीक्वेंस में बताया था, स्टार्टिंग से कंपनी क्रिएशन से लेकर सारे मास्टर क्रिएशंस, वाउचर ट्रांजैक्शन सारा मैंने इसमें बताया था। तो सीक्वेंस वाइज अगर हम लेकर चलें तो हमारा एम I S reports तक कंप्लीट हो गया है। आप लोगों को वीडियोस के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, सारी वीडियोस के लिंक। आप अगर free of cost Tally Prime सीखना चाहते हैं तो आप आ, मेरे चैनल को फॉलो कर सकते हैं और जैसे वीडियो आती रहेंगी आपको सारी वीडियोस मिलती रहेंगी। एंड आप सीक्वेंस वाइज उन वीडियोस को देखेंगे तो आपका काफ़ी सारा कंटेंट तो कवर हो जाएगा आ, इसके थ्रू करने से भी। ओके, एंड उसके बाद अगर आप सर्टिफिकेशन के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो भी आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं सर्टिफिकेशन के लिए भी आपका एनरोलमेंट करवा दूंगी। ये तो फ्री ऑफ कॉस्ट कंटेंट है जो आपको यूट्यूब पे मिल जाता है, लेकिन अगर स्टूडेंट्स चाहते हैं कि हमें सीक्वेंस वाइज बहुत ही ज़्यादा इन डेप्थ और एडवांस लेवल की आ, सारी कंटेंट चाहिए, सारा सारी वीडियोस चाहिए, तो Tally Prime का वीडियो पैकेज भी रेडी हो चुका है जिसमें around one twenty plus videos आपको मिलेंगी, अराउंड वन फिफ्टी तक जाएंगी वो वीडियोस। तो इसमें आपका सारा कंटेंट कवर है बहुत ज़्यादा इन डेप्थ लेवल पे जो वीडियो पैकेज हमने बनाया है। एंड इसमें आपको सीक्वेंस वाइज सारी वीडियोस मिलेंगी एंड जो टैली गुरु का एक्सपर्ट लेवल का सर्टिफिकेशन होता है उसके अकॉर्डिंग सारा ही कंटेंट उसके अंदर करवाया गया है वीडियो पैकेज में। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको एक सीक्वेंस वाइज सारी चीज़ें चाहिए तो वो पेड वीडियो कोर्स है। आप हमारी RJ Learning ऐप पे जाकर भी इसको परचेज कर सकते हैं या फिर हमारी website पे जाकर आप वहाँ से भी बाय कर सकते हैं। अगर आप website से बाय करेंगे तो आपको गूगल ड्राइव के थ्रू सारी वीडियोस मिल जाएंगी, ड्राइव के लिंक के थ्रू। अगर आप ऐप पे बाय करेंगे कोर्स को तो वहाँ पर ही आपको एक्सेस मिल जाएगा सारी वीडियोस को देखने का। ओके, एंड इसमें प्लस पॉइंट क्या होगा कि वीडियोस करते टाइम आपको, जब आप कंटेंट को लर्न कर रहे होंगे, जब आप सीख रहे होंगे, उस टाइम अगर आपको कोई भी क्वेरीज होती हैं तो आप मुझसे क्वेरीज पूछ सकते हो। वीडियो कोर्स में आपको जो भी क्वेरीज रहेंगी आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसके लिए आपकी हेल्प करूंगी। जैसे आप कोई असाइनमेंट सॉल्व कर रहे हैं या वीडियो में आपको कोई चीज़ समझ नहीं आई, कोई कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करवाना है तो वो आप करवा सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे हम आते हैं दोबारा से अपने यूट्यूब चैनल पे, और मैं आज जो आपको करवा रही हूँ टॉपिक टैली में वो है हमारा अकाउंट ग्रुप्स। क्योंकि हमने सिंपली कंपनी क्रिएशन कर लिया है, मास्टर्स हमने क्रिएट कर लिए हैं, ट्रांजैक्शंस हमने कर ली हैं और रिपोर्ट्स में भी हमने सारी चेक कर ली हैं। अब उसके बाद जो मैं आज आपको करवा रही हूँ वो मैं आपको अकाउंट्स ग्रुप करवा रही हूँ। अकाउंट ग्रुप्स क्या होते हैं? नॉर्मली जब हम लेजर्स क्रिएट करते हैं, देखिए जैसे uh, जब हम लेजर्स क्रिएट करते हैं, सपोज मैं कुछ भी मतलब लेजर का नेम यहाँ पे लेती हूँ, सपोज मैंने यहाँ पे गगन एंड कंपनी दिया, तो आप देखेंगे मतलब कोई भी नेम दे दिया, जैसे मैंने यहाँ गगन एंड कंपनी तो बनाया ही हुआ है, आ, कोई और नेम दे देंगे, सब कुछ ही मैंने बनाया हुआ है। यहाँ पर रोहित एंड कंपनी लिख के देख लेती हूँ। हाँ, ये नेम मैंने नहीं बनाया। तो साइड में आप देख सकते हैं लिस्ट ऑफ ग्रुप्स आ रहे हैं। ये जो ग्रुप्स होते हैं ये अट्ठाईस ग्रुप्स होते हैं जो प्री डिफाइंड होते हैं, मतलब टैली में पहले से होते हैं। लेकिन अगर हमें किसी ग्रुप की नीड होती है कि हमें उस ग्रुप की ज़रूरत है, हमें वो ग्रुप चाहिए, तो हम उस ग्रुप को क्रिएट भी कर सकते हैं। ओके, ये तो प्री डिफाइंड ग्रुप है, आप इसका कुछ भी नहीं कर सकते, इसमें कुछ भी चेंजेस नहीं कर सकते। लेकिन अगर आपको कोई न्यू ग्रुप की रिक्वायरमेंट है तो आप Tally Prime में बना सकते हैं। ओके, तो अभी मैं आपको इसमें एग्जांपल देती हूँ कि टैली में हमें अभी ग्रुप की ज़रूरत क्यों है। सपोज हमारी कंपनी एडवर्टीजमेंट करवाती है, डिफरेंट डिफरेंट तरह से एडवर्टीजमेंट करती है, तो हमें एडवर्टीजमेंट देखना है कि टोटल हमारा एडवर्टीजमेंट पे कितना एक्सपेंस आ रहा है, और हमारे एडवर्टीजमेंट के सोर्सेज अलग अलग हैं। सपोज हम न्यूज़पेपर में ऐड देकर आ, करवाते हैं, हम डिजिटल मार्केटिंग के थ्रू करवाते हैं, हम गूगल ऐड के थ्रू करवाते हैं, अलग अलग पैम्फलेट के थ्रू हम एडवर्टीजमेंट करवाते हैं। तो मतलब हमारे एडवर्टीजमेंट सोर्सेज अलग अलग हैं और हम उसको टोटल देखना चाहते हैं कि ये सब है तो एडवर्टीजमेंट का ही एक्सपेंस, तो हमें टोटल एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस भी देखना है। तो अब आप खुद बताइए, एडवर्टीजमेंट के नाम से ना हमारे पास कोई ग्रुप तो होता नहीं है, है ना। एडवर्टीजमेंट का कोई ग्रुप नहीं होता। एडवर्टीजमेंट का हम लेजर बना सकते हैं, उसको हम इनडायरेक्ट एक्सपेंस ग्रुप दे सकते हैं, क्योंकि हमारे पास इनडायरेक्ट एक्सपेंस के नाम से ग्रुप होता है। तो इनडायरेक्ट एक्सपेंस के अंदर तो हमारे और भी तो एक्सपेंस आ जाएंगे, सारे एक्सपेंस आ जाएंगे इनडायरेक्ट वाले, तो हम एडवर्टीजमेंट को अलग से नहीं लेकर आ पाएंगे।
राइट। तो एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस को मेंटेन करने के लिए मैं यहाँ पर ग्रुप का यूज कर सकती हूँ, मैं एडवर्टीजमेंट का ग्रुप बना सकती हूँ। मैं आपको यहाँ पे जो नीड है वो बता रही हूँ कि ग्रुप हम क्यों बनाएंगे, किस किस केस में हमें ग्रुप्स बनाने की जरूरत पड़ेगी। ओके, तो जैसे भी मैंने ये एग्जाम्पल आपको दिया कि एडवर्टीजमेंट मेरे को टोटल देखनी है, बट एडवर्टीजमेंट के नाम से मेरे पास कोई ग्रुप नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पे मास्टर्स में अकाउंट ग्रुप क्रिएट कर लूंगी एडवर्टीजमेंट का। यहाँ पर मैंने एडवर्टीजमेंट के नाम से ग्रुप क्रिएट किया अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंस, क्योंकि मेन जो ग्रुप है वो तो इनडायरेक्ट एक्सपेंस ही है ना, तो यहाँ पे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस ले लेंगे और इसको कर देंगे एक्सेप्ट। ओके, अब एक्सेप्ट करने के बाद हमने एडवर्टीजमेंट का ग्रुप बनाया, लेजर्स अब हम क्रिएट करेंगे। एंड ये चीज का ध्यान देना है कि जो भी मतलब कि आप ग्रुप क्रिएट कर रहे हो उस ग्रुप का यूज आपको यहाँ पे लेजर्स क्रिएट करते टाइम जरूर करना है। ये नहीं कि आपने ग्रुप तो बना लिया और लेजर्स बनाते टाइम आप उस ग्रुप का यूज ही नहीं कर रहे हैं और लास्ट में आप रिपोर्ट चेक कर रहे हैं, तो आपको उस ग्रुप के अंदर कुछ दिखेगा ही नहीं, क्योंकि आपने ग्रुप का यूज तो कहीं किया ही नहीं है ना। तो इसलिए लेजर्स क्रिएट करते टाइम ग्रुप का यूज करेंगे। तो मैं यहाँ पर दे देती हूँ न्यूज़पेपर एड। मैंने कहा मेरे को न्यूज़पेपर के थ्रू ऐड करवाया एंड आप देखेंगे एडवर्टीजमेंट के नाम से मेरा ग्रुप यहाँ पे शो कर रहा है, क्योंकि मैंने अभी अभी बनाया है तो मैं इसको ग्रुप दे देती हूँ एडवर्टीजमेंट। अभी हमें जी एस टी का कुछ भी हम यूज़ नहीं कर रहे हैं तो जी एस टी को not applicable करते हैं, टी डी एस को भी अनडिफाइंड रख रहे हैं, अभी यूज़ नहीं कर रहे हैं, और इसको हम कर देंगे एक्सेप्ट। उसके बाद मैं यहाँ पे लेती हूँ गूगल एड। गूगल एड के थ्रू हमने एडवर्टीजमेंट करवाया तो मैंने गूगल एड भी ले लिया, और भी मतलब जो भी आपके सोर्सेज थे उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर मास्टर्स क्रिएट कर सकते हैं। ओके, अब हमें इन एक्सपेंसेस की पेमेंट करनी है। अब हमें पेमेंट कैसे करनी है, आप पेमेंट वाउचर में कर सकते हैं, single entry mode, double entry mode, जिसमें मर्जी आप कर सकते हैं। वैसे आप डबल एंट्री मोड में करेंगे तो आपको ज़्यादा ईजी रहेगा। ओके, तो यहाँ पे हम डबल एंट्री मोड कर लेते हैं, क्योंकि अगर आप बिगिनर हैं तो आप ज़्यादा अच्छे से डेबिट क्रेडिट मोड में, पेमेंट वाउचर में ऐसे समझ पाएंगे अगर आप डबल एंट्री मोड में करेंगे एंट्री तो। यहाँ पे हम पेमेंट पे हैं और हमें यहाँ पे एंट्री करनी है। हमने एंट्री कर दी, न्यूज़पेपर ऐड हमने किया। आ, अभी नवंबर मंथ में मैं एंट्री कर रही हूँ, कोई भी आप एंट्री कर सकते हैं किसी भी मंथ में। आपके ये नॉर्मल एक्सपेंसेस हैं, आप हर मंथ ही इसको पे करेंगे, तो अभी आप कुछ भी रैंडम दे सकते हैं। मैं अभी कॉमन एक एंट्री आपको डाल के दिखा रही हूँ। जैसे मैंने गूगल ऐड भी ले लिया एंड इसको मैंने सिक्स थाउजेंड रुपीज़ दे दिया एंड लास्ट में मैंने यहाँ पे कैश ले लिया या फिर क्रेडिट ले लिया, जैसे भी बैंक से लेना है बैंक भी ले सकते हो आप यहाँ पर।
तो जैसे कि हमने कैश ही ले लेती हूँ मैं, और कैश का मैं ओपनिंग बैलेंस डाल देती हूँ क्योंकि कैश का मेरे पास बैलेंस कुछ डला नहीं हुआ तो इसलिए वो नेगेटिव बैलेंस आ रहा है, इसलिए मैंने वन लाख यहाँ पे ओपनिंग डाल दिया और अब मेरा ये कैश में ट्रांजैक्शन हो गई। अगर मैं बैंक से पेमेंट करती तो मैं नॉर्मली यहाँ पे बैंक ले लेती। ओके, तो ऐसे करके मेरे हर मंथ में जो भी एक्सपेंसेस होते रहेंगे मैं इनको करती रहूँगी, नॉर्मली एक्सपेंस में डालती रहूँगी। And at the end of the month या at the end of the quarter या at the end of the year, आप जब मर्जी, मतलब आप देखना चाहते हैं कि टोटल एडवर्टीजमेंट पे आपका कितना एक्सपेंस आया है, तो आप क्या करेंगे, डिस्प्ले में आप आएंगे और डिस्प्ले में आने के बाद आपको क्या करना होगा, डिस्प्ले में आने के बाद आपको अकाउंट्स बुक्स पे आना है, ग्रुप समरी पे आना है एंड एडवर्टीजमेंट का ग्रुप आपके पास बना हुआ है, आपने एंटर करना है and Google ad and newspaper ad दोनों ही आपको शो कर रहे हैं। देखो टोटल, मतलब मेरे को दिखाई दे रहा है कि एडवर्टीजमेंट जो है वो टोटल इलेवन थाउजेंड रुपीज़ है जो कि हमने एक्सपेंस किया है एडवर्टीजमेंट पे। और सिंगल सिंगल आपको देखना है तो ये आपको सिंगल सिंगल भी दिख रहा है। अभी तो मैंने दो ही एक्सपेंस लिए हैं, आप और भी एडवर्टीजमेंट जितने मर्जी सोर्सेज से करते हैं आप यहाँ पे बना सकते हैं। और यही सब चीज़ों के लिए हम ग्रुप का यूज़ करते हैं। मतलब बहुत सारे एग्जाम्पल्स होते हैं ग्रुप के, तो आपको जिस चीज़ को टोटल देखना है उस चीज़ का ग्रुप बना लो आप, तो आपको हेल्प हो जाएगी कि आप उस पर्टिकुलर चीज़ को एक समराइज करके ग्रुप वाइज देख पाएंगे। ओके, तो मैंने Tally E R P nine में भी ग्रुप का फीचर बताया, उसमें मैंने एग्जांपल डेटर्स क्रेडिटर्स का लिया हुआ है, बट इसमें मैंने एक्सपेंसेस का एग्जांपल लिया। तो इन सब चीज़ों के लिए हम ग्रुप का यूज़ करते हैं। आप एक बार ट्राई करके देखना, अगर आपको कोई डाउट होगा तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। एंड जो स्टूडेंट्स टैली ऑलरेडी उनको आता है या किसी इंस्टीट्यूशन से उन्होंने सीखा हुआ है और उनको सर्टिफिकेशन चाहिए तो उसके लिए भी वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। एंड जो प्रोफेशनल्स हैं uh, जिनको एस ए पी की ट्रेनिंग लेनी है वो एस ए पी की ट्रेनिंग के लिए भी मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि S A P F I C O module हमने स्टार्ट किया है एंड जिसमें हम स्टूडेंट्स के रिज्यूम भी बिल्ड करते हैं एंड जॉब के लिए भी उनको हम रेफरेंस देते हैं। तो कोई भी ऐसी रिक्वायरमेंट है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर नीचे मेरा लिखा हुआ आ रहा होगा, तो आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। Thank you, thank you so much for watching this video.